गया के चर्चित स्वतंत्रता सेनानी पंडित जगन्नाथ मिश्रा के पौत्र रंजीत कुमार मिश्रा अब उनकी पुत्र वधु उषा मिश्रा और पौत्री संगीता मिश्रा के साथ रामपुर थाना अध्यक्ष रवि कुमार के द्वारा अभद्र व्यवहार किए जाने का आरोप लगा है, जिससे पूरे परिवार में रोष है। तो वहीं पुलिस विभाग के आला अधिकारियों से जांच कर कार्यवाही की मांग की गई है। दरअसल बीते 28 दिसंबर को स्थानीय नगर निकाय चुनाव के दूसरे चरण चल रहे थे। मतदान करने के लिए मतदान केंद्र वार्ड नंबर 34 के सामुदायिक भवन बथान अपने परिवार के साथ गए थे। वहां पहले से कुछ असामाजिक तत्वों के द्वारा हंगामा किया जा रहा था। उसी वक्त रंजीत कुमार मिश्रा अपनी मां और पत्नी के साथ अपना राष्ट्रीय कर्तव्य का पालन करने अपने मतदान केंद्र पर मतदान करने पहुंचे थे। तभी रामपुर थाना अध्यक्ष रवि कुमार दल बल के साथ वहां आए और रंजीत कुमार मिश्रा को पकड़ लिया। उनकी मां और बहन ने थाना अध्यक्ष को कहा कि हम लोग सभ्य समाज से आते हैं और हम लोग स्वतंत्रता सेनानी अमर शहीद पंडित जगन्नाथ मिश्रा के परिवार से आते हैं, लेकिन उन्होंने एक नहीं सुनी और रंजीत कुमार मिश्रा को ले जाकर हवालात में बंद कर दिया, जिससे रंजीत कुमार मिश्रा का पूरा परिवार मानसिक तनाव से गुजर रहा है।
परिवार हैं और हम लोग उस दिन बूथ पे गए थे वोट वोट डालने।
किस दिन? अट्ठाईस तारीख।
अट्ठाईस तारीख को शाम को गए थे।
जी।
गए तो देखें कि वहाँ पर हंगामा हो रहा था तो हम लोग इधरे एक तो घर था वहीं पे खड़ा हो गए और बाबू अंदर चला गया था वोट डालने। हम कहें कि हाँ बाबू चला गया था अंदर तो बहुत देर के बाद पुलिस आया। उसके बाद वो तब तक वोट डाल के आ रहा था सीढ़ी से।
उस समय पुलिस नहीं थी। उस समय पुलिस नहीं थी नहीं।
उस समय नहीं थी, पुलिस नहीं थी। और जैसा ही सीढ़ी से नीचे बूथ के <coughs> दरवाजे पर से उतर रहा था वैसा ही उसका देखें हम लोग माँ बेटी कि कॉलर पकड़ के पूरा उसको मारने के लिए, तो हम मारिए नहीं मारिए नहीं, छोड़ दीजिए, कोई अपराधी नहीं है, से कोई कुछ नहीं किया है, देख लीजिए वोटर लिस्ट हम लोग के पास है, अपना डाले हैं।
किसको मारने लगे?
हमारा बेटा को मारने लगा।
क्या नाम है उनका?
मारा नहीं, हाथ उठाया, हम लोग कहें कि छोड़ दीजिए, मारिए नहीं, कोई अपराधी नहीं है, कुछ नहीं किया।
अच्छा क्या नाम है उनका?
रंजीत मिश्रा।
तो घटना ये हुई कि बाहर जब हम लोग पहुँचे वहाँ जहाँ पे जिस हॉल में वोटिंग हो रही थी, उसके बाहर बहुत हंगामा हो रहा था। लोग पता नहीं किस चीज़ की वीडियो बना रहे थे। काफ़ी भीड़ भाड़ थी तो मैंने बोला कि हम लोग वोट थोड़ी देर से डाल लेंगे, पता नहीं किस चीज़ की का हंगामा हो रहा है वहाँ पे।
प्रशासन वहाँ पर मौजूद नहीं थी।
उस समय वहाँ पे प्रशासन मौजूद नहीं थी। थोड़ी देर बाद कुछ पुलिस आई और गुंडों को, उन दंगाइयों को जो भी हल्ला मचा रहे थे उनको भगा दी भगा दी।
भगा दिया। जी।
उसके बाद थोड़ी देर बाद हमने देखा कि हमारे भाई को ही पकड़ के ले जाने लगी पुलिस। हमने कहा अरे ये तो वोट डालने गया था अंदर को। हम लोग बाहर रुक गए थे क्योंकि हम लोग लेडीज़ थे, भीड़ भाड़ में गए नहीं, वो आगे चला गया था कि चलो मैं देख के आता हूँ, वोट भी डाल दूँगा। वो रंजीत कुमार मिश्रा।
क्या नाम है भाई का? जी।
वो वोट डाल करके निकला तो उसको ही पकड़ के ले जाने लगे। हम लोग खूब मना किए, हम लोग तो वोट डालने वाले हैं, हम लोगों का इन चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है। फिर भी वो लोग नहीं माने, उसको पकड़ करके ले गए और वहाँ पे थाने में उसके साथ अपराधियों जैसा ही व्यवहार किया गया। ये रामपुर थाने में।
मेरी पत्नी पटना विश्वविद्यालय में कार्यरत है शैक्षणिक पद पर तो मैं उनको और बच्चों को लेकर साथ में 28 दिसंबर को करीब करीब साढ़े तीन बजे, अढ़ाई बजे पहुंचा और साढ़े तीन बजे गया वोट डालने के लिए। मैं अपनी माँ और अपनी बहन संगीता के साथ वही अट्ठाईस दिसंबर को संध्या साढ़े तीन बजे पहुंचा।
कितना तारीख?
पहुंचा तो मैं देखा कुछ हंगामा हो रहा है, हो गया। फिर भी मैंने सोचा कि प्रशासन तो होगी ही, वोट दे देते हैं, वोट देना अधिकार है हमारा, वो देना चाहिए।
प्रशासन नहीं थी।
प्रशासन अंदर में गए तो नज़र नहीं आया। तब फिर जो है कि मुझे लगा कि वोट देना ज़रूरी है, तो मैंने वहाँ पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो है उनसे पूछा कि वोट डाल दूँ ना, तो बोले हाँ क्या दिक्कत है, वोट डालिए। तो फिर मैंने अपना मतदान कर दिया। मतदान करके आराम से मैं अपने गेट से बाहर निकल रहा था, तो देखा कि पुलिस की गाड़ी, दो तीन गाड़ियाँ एकदम सरपट आ रही है उधर से। मैंने सोचा कि मैंने तो कुछ किया नहीं, आराम से मैं अपना निकल कर एकदम शान से जा रहा था। जैसे ही गेट से बाहर निकला वैसे ही जो है रामपुर थाना प्रभारी रवि कुमार, वो पहले से मुझसे खुन्नस खाए हुए हैं, इसलिए जैसे ही मैंने मेरे को देखा वो सीधे बोले, आदेश दिए कि इसको पकड़ो बस।
किस लिए खुन्नस खाए आप?
वो पूर्व में दो तीन दिन पहले 25 दिसंबर को रात में निर्माण हो रहा था एक आ, मकान का हमारे घर के पास। बलिंद्र सिंह जो है पुलिस में दरोगा हैं, वो ज़बरदस्ती निर्माण कर रहे थे जबकि रोक लगा हुआ था नगर निगम से। नगर निगम नगर आयुक्त का आदेश का उल्लंघन करके कर रहे थे, तो मैंने इसकी शिकायत रामपुर थाना से की थी। तो पूर्व में भी तेरह दिसंबर को इसमें निर्माण हुआ था, तो मैंने बोला कि ये गलत है, निर्माण नहीं होना चाहिए। प्रभारी महोदय को कई बार कॉल किया, कार्रवाई नहीं हो रहा था।
कार्रवाई किए थे।
तो मैंने रात तक मैं इंतज़ार किया। रात में मैं डीजीपी कार्यालय फ़ोन कर दिया, एसएसपी साहब को फ़ोन किया, एसपी साहब को फ़ोन किया, सिटी एसपी को फ़ोन किया, सिटी डीएसपी को फ़ोन। जब मैंने सब जगह फ़ोन किया, कोई तरह की रिस्पॉन्स मुझे लगा कि अभी नहीं मिलेगा, तो फिर मैं घर में सो गया। फिर उसके बाद तीन बजे तक निर्माण बंद हो गया रात में। तब फिर उसके बाद इसी बात को लेकर वो खुन्नस खाए हुए थे हमसे कि ये बहुत जगह कॉल करते हैं। तो जैसे ही जब मेरे को गाड़ी में ज़बरदस्ती ढकेल कर और अपराधियों जैसा पकड़ कर उसको ठूस दिए मेरे को गाड़ी में और मतदान केंद्र से और ले जाने लगे।
मतदान केंद्र से।
जैसे ही ले जाने लगे तो मैं मेरे को बोलने लगे कि इसका मोबाइल छीन लो, और बोलने लगे बहुत तेज़ बनता है ये, जो बहुत जगह मेरा शिकायत करते हो, तुमको अब बताते हैं। उसके बाद फिर ले जाकर मुझे बाजबरन हाजत में बंद कर दिए, हाजत में बंद कर दिए अपराधियों के जैसा।
हाजत में बंद कर दिया गया।
जब ना ही गिरफ्तारी मेमो बनाए, ना कोई एफआईआर दर्ज किए और हाजत में बंद कर दिए। उसके बाद फिर जो है कि करीब करीब तीन घंटे बाद संध्या में साढ़े छः बजे मुझे पैसे की डिमांड की गई कि पैसा बीस हज़ार रुपये आप लाइए, वही छोड़ने के एवज में, नहीं तो कोई तो केस में फंसा के आपको डाल देंगे अंदर।
किस लिए?
तो फिर जो है कि मेरे भाई मंजीत कुमार मिश्रा ने उसमें बीस हज़ार रुपया उनको दिया, जिसके बाद फिर मुझे रिहा किया गया। उसमें एक ज़बरदस्ती बॉन्ड बनवा लिया गया कि मेरे को मतदान केंद्र में गड़बड़ी करने के कारण पकड़ा गया है।